कि बस अब और अब और नहीं चल सकते बारा घंटे हो गए भूखे पेट लगतार चलते हुए सिर्फ बारा घंटे ही हुए ना, कोई भी आराम नहीं करेगा, सब चुक चप चलो नहीं साब, अब अगर हम चाहें भी तो साब हमारे पैर साथ नहीं देंगे भगवान के लिए साब ठोड़ी देडर आराम कर लेने दीजिया जिस मजदूर के पैर उनका साथ नहीं देंगे, उनके पैरों को इस बंदूग की गोलियों से इनाम दूँगा, अब चलो सब सम्हाल कर, सम्हाल कर जाची इच्चा खुद का खयाल रख सकती है, तुमें इसके चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, सम्झे चलो अभी, अब चलो मिल गया तुम सब ने मेरी बहुत मदद की, अब तैयारो जाओ आपने इनाम के लिए अब तुम दोनों को तुमारी बेवफाई की सजा दूँगा अब मैं अमर हो जाओंगा अब दोस्तों, आप सब का जो अपना कीम्ति वद निकाल कर यहां आए और दिल खोल कर तमांग खरीद कर इस निलामी को कामियाब बनाएं अब बारी है उस निलामी के आखरी पड़ाव की, आखरी खरीद की इसका आप सब को बहुत बेसबरी से इंतजार था दोस्तों, सेक्रों साल पहले स्पैनिश और पुर्तुगी लोग भारत आये थे मसालों का वेपार करने के लिए यह डायरी उसी वत उसी दोर की है और इस डायरी की खास बात यह है कि इसमें क्या लिखा है, मुझे नहीं मालूं और मुझे तो क्या किसी को भी नहीं मालूं सिवाए इसके मालिक के यह डायरी स्पैनिश सेलर जॉंसन वैंगलर की थी जिसे सेक्डों साल पहले अबस पेसा चाहिए सिर्फ और सिर्फ पैसाच तो निलामी शुरू करते दसलाक रूपियों से 20 लाख और कोई 30,000,000,000. एक करोर! यह साब, इसे कहते है असली कपडरणा, जो लाखो फिचीज करोड़ों तक पुचा दिये करोड़ एक करोड़ जो रे एक करोड़ थीन एक करोड़ का चैक मैंने पहले ही आपके अपिसे मेजामा कर दिया है यो डायरी अगले एक घंटे में मेरे घर पहुंच जानी चाहिए जोनता नहीं तुन्हें डाई रही अपनी मौत ख़ए दिये मौत अजो नो, मेरा पानी कहता हो गया, गाइस तुम लोग पानी है क्या? अरे यार, मेरा पानी तो शाम को ही कहता हो गया था अरे तुम पताना था ना, दावे पर लेते ऐसे ही सोजाओना यार, कब सुभा तकी तो बात है यार प्यासे रहताँ मुझे डरावने सपने आते है अनिके, ये डरावने सपने और प्यास का क्या कलेक्शन है बाई दवे? पदा नहीं पर मुझे पानी पीना है यार तु सुदरेगा नहीं, सोजा यार तुम लोग समझे तुम लोग समझे तुम इनों के तीनों कॉम करना इस नक्षे के हिसाब से तलाब करीब आदे किलिमीटर दूर पे है त्यास बुजानी है तो तलाब तक तु जाना ही पड़ेगा पानी की आवाज आ रही है लगता है तलाब कहीं आस पास में यह और यह नक्षा भी यही बता रहा है कि तलाब आस में बचाओ, बचाओ! बचाओ! ते चीक कैसी है? अरे यह निकेट कहा जला गया? कहीं यह उसी की चीक तो नहीं अरे कैट! अरे कैट! अरे कैट! कहीं है? यह यह अर्ग्मार गया? को आने! यह कुन मारा बेहन? बगो दूगो बगो दूगो सब्सक्राइब किसी ने इसकी जान ले ली और तो और सर हमारे साथ भी अचाना कमला हुआ और जीट से कुछ मालूम नहीं पड़ा सर सर हमारा एक साथ ही पूरभ भी अब कल राथ से नहीं मिल रहा कल राथ हो हमसे बिछड़ गया और मुझे तो डर है कि कहीं अनिकेत की तरह उन लोगों ने पूरभ को भी तबराने हम लोग पूरभ को जदी डूंड लेंगे चलो डूंडो देगो कुछ मिलता है क्या एक जिदा आयू छिदा आये यहदू आ दो डिदा आये क्यों विव्यों इसलिवाइया यहद रहे पिंदा आये को जोको आए जोक्या नाम्दीन सुरी आप सितर राई पूरा तू ठीक तो है न? आप लोग ये बताइये कि किसी पर शक है आप लोगों का सार शाहिए ज़िए उस बाइकवाले काम है बाइकवाले? कौन? कौन बाइकवाला? सर बाइकवाला जिसने कल शाम हम सब कु धंकी दी थी हाहाहा कल-कल की बात याने तुम लोगों को ये सबसे आधा बंगे करता है ये कौन है या बात है बॉस वो चाहिए क्या आ चाहिए मुझे चाहिए कि तुम सब लोग सुरक्षित रहो सुरक्षित? ये इलागा बहुत खतरनाक है अपने अपने घर लोट जाओ उसी में तुम सब की भलाई है तो हमें दमकी दे रहा है? दमकी समझो, विंटी समझो या फिर श्यतावनी जो समझ मैं समझ लो मेरा पर्थ था तुमें सचेत करना जो मैंने कर दिया अब अगर मौत के मुह में जाने का इतना ही चौक है तो खुची से जाओ शायद वो सौ किलोमेटर से हमारा पीछा कर रहा था और जिस दावे पे हम लोग रुके थे तर वो भी वही रुका था और उस आदमी का चेहरा नहीं आगा अगा अगा पून की बून्द है मतलब कोई जखमी आदमी भागा यहां से सर लेकिन पून बहुत जादा नहीं है यो भी है उसे जादा चोगी हैं उनोगी सर यह देखिये गसीपी के निशान है मतलब उन दोस्तों के अलाबा कोई और आदमी भी था जिसको उन मुझरुमों ने मारा और फिर उसे गसीटते हो यहां से ले गए सर यह रास्ता तो तीता में रोट की दरव जाता है इसका मतलब जो भी गुनेगार था उसे जंगल और रास्ते का पूरा घ्यान था हां तभी तो रात के अंदेरे में भी यहां पाँचने में कोई गल्ती नीकियों लोगों ने यह पार के निशान यह तो किसी बड़ी काड़ी के लगते हैं साड़े आट इंच तर यह तो लेस्कॉट गाड़ी के टाय लगते हैं क्योंकि इतने चोड़े टाय उसी गाड़ी में होते हैं मतलब वो मुझरिम कार में बैठके बागए तर वो बाइक वाला? वो तो कार में बैठका है नहीं होगानी तो हेलमेट क्यों लगाता एक काम करो आगे जो तोलना का है वह जागे बता करो यह लेस्कॉट गाड़ी वहां से गुजरी है क्या? जी से तब तक मैं यहां देखता हूँ कुछ और मिलता है क्या? यही है वो दाबा जहां मैं और मेरे दोस्त खाना हाने के लिए रुके से अरे आईए आईए सरजी बैठिए गर्मा गर्म दाल मखनी बनाई है लगा दू पांच पलेट है मखन मारके जी हम लोग खाने पिने नहीं आई हम लोग सी आईडी से सी आईडी से या हुआ साप आपको याद है कल मैं और मेरे कुछ दोस्त आप पे डाबे पे खाना खाने के लिए रुके थे हाँ हाँ हलका हलका याद तो आ रहा है पर आपको इतनी चोट कैसे लगी दल रात इनके पर हमला हो गया और उस हमले में इनके दो अस्तानी के हैद की मौत हो गया है ये भगवान यह हो क्या रहा है आज़ आजसमाज में दिन बदीन जूर्म बढ़ता ही जा रहा है आज वह तो है लेकिन हमें शक है के इस जूर्म में एक बाइक वाला शामिल है जो कल यहाँ पे बाइक वाला जी उसने एक ब्लैक बाइकर सूट और ब्लैक हलमेट पहना था और मुझे अच्छे सही हाद है उसके पास नलॉंजन मॉडल की बाइक भी थी एक बाइक वाला आया तो था अच्छा उस पाइक वाले के बारे में कुछ यहाद है आपको कैसा दिखता था हुआ ज मोरे किन छसळार मगों पता होगा रामः जरा इतर अंच भताना साभागों को इस बाइक वाले के बारे में जब उसने हेलमेट उता रहा था थो मैंने कोशिज जारी रता है क्यों हो अश्या सर, सारांज कावी तक पता नहीं चल पा रहा है मैं सारांज जरूर मिल जाएगा अगर वो गाड़ी इस रास्ते से गई है तो इस तोलना के से जरूर गुजरी होगी सही कहे रहे हैं अरे बाइसाब यहां कल रात में तीन बज़े के आसपास कोई लेस्कॉट गाड़ी निकलिया यहां से पतानी सर, मेरी दो दिन की शिप्ट होती है रात की शिप्ट अलब शाम को आएगा बाइसाब यह जो सीची टीवी कैमरा लगा है यह तो चॉबज होन्ते वान जाता है जी यहां सर इसकी फुटेज देख सकते हैं फिर आपको हम लोग सी आईडी से आहां हां देख सकते हैं आयस यह देखें लेस्कॉट गाड़ी रात के दो पच्छपन को यहां से गुजरिये लगती तो वही गाड़ी है जरा रिवाइन करिये एक मिट पॉस कीजिए अले ना तो ड्राइवर दिखला है और ना ही गाड़ी की नंबर प्लेट वोड़ा जूम कीजिए यह क्या लिखाई कार ओन.. कार ओन रेंट कार ओन रेंट कार ओन रेंट सर द्वानी नगर में कार ओन रेंट आंकी कम्पनी है कहीं यह गाड़ी वहीं से किराय पे तो नहीं ली गई थी सर, यह राइसकेच बंगे असकेच यह वो आदमी यह साब ऐसा ही कुछ दिखता था उस चीक है आसपास के दुकानों से पता करते है किसीना किसीने तो जरूर देखाऊगा उसे यह साब कालनी हो सकता हुआ क्या नहीं हो सकता है तुया यह बंगे इसकष यह काथ नहीं हो। उस्पा आदएस्टों में देख सकता है असंबव असंबाब रे काका क्या नहीं हो सकता क्या संबाव है यह नहीं हो सकता रंभीर वापस नहीं हा सकता का का इसादमी का नाम रंभीर है हाँ हाँ ने उसे अच्छी तरह जानता हूं कभी नहीं बूर सकता उसे का का इसादमी के आरे में आप जो कुछ भी जानते प्ली समय मदन, मेरी बात मानो, अगर तुमने मुझे उस तालाप को धुड़ने में मदद की, तो तुम्हारी जिंदिगी हमेशा हमेशा के लिए बदल जाएगी. मेरी जिंदगी जैसी भी है ठीक है, आप मुझे सबसे दूरी रखें तो अच्छा होगा. देखो, इस इलाखे से जितनी अच्छी तरह तुम परिचित हो, वैसा इस गाओ में कोई नहीं है. इंकार मत करो, तुम ही मुझे मेरी मंजिल तक पुचा सकते हो, ये सिर्फ मेरा सपना ही नहीं, मेरा जुनून भी है. बहुत ही गलाच जुनून चुना है अपने अरणविर जी. अगर आप प्रकृति के नियमों के खिलाब चाहेंगे, तो प्रकृति आपको कहीं करी छूड़ेगी. वो जगा शाथपित है, शाथपित. ना जाने कितने लोगों की जान ले चुकी है. भूल जाए अपने सपने को. क्या तुम भूल सकता है अपनी बीवी को? जो इस वक्त अस्पाताल में जिन्दगी और मौत के बीच में जूल रही है. नहीं ना, वैसे ही में अपने सपने को नहीं भूल सकता. सरा सोचो, अगर वाकई उस तालाब के पानी में मौत को हराने की ताकत है, तो तुम्हारी पत्नी को एक नई जिन्दगी मिल सकती है. सोच किया रहा हो, मादन. हम एक डूसरी की मदद से अपने आने वाली जिन्दगी को सुधार सकते है. तो बोलो, मन्जूर है? यह कैसे हो सकता है, काका? आपके कहने के मुताबिक आज से 73 साल पहले, यानी, 1941 में. यह आत्मी जैसा दिखता था, आत्मी बैसे ही दिखता है. अभी तो मैंने कहा था, असंभव. यह अजूबा कैसे हो सकता है? और इसी की वज़ा से तो मैंने अपने पिता जी को खोया था जिसकी वज़त से आपने अपने पिता को खोया है? हाँ, यह पेरे पिताजीद को बहला कर बैका कर एक तालाग पे लेकर गए थे. बुले, उस तालाग का पाने तीने से आदमी हमेशा के लिए अमर हो जाता है, और उसकी उमर आगे बढ़ने से तुरुक जाती है. यह जाता है, यह जाता है, यह जाता है? मेरे पिताजी तो वापस नहीं आए. शायद उससे वो चमक्तारी तालाग मिलके होगा. और उसी के वज़ा से आज तक कहतर सान पहले जैसा अभी तक वैसे का वैसा ही तिखाई के रहे है. काका, यह कैसी बाते कर रहे हैं आप? यह स बिना आग के कभी दुआ नहीं उखता गेटा, तुम भले ही ना मानो, लेकिन उस तालाग के पानी में कोई शक्ती है, जो मौत को भी पराज़त कर सकती है. सर, पूरा जंगल चान मारा लेकिन कोई सुराग नहीं बिला. एक मेर, एक मेर, एक मेर, वो देखो. इस सर लगता है, यहाँ हाल फिलाल में ही खुद आई होई है. तो देखो. यह सिर्दु ना, यहां पर गुच्छा है, सर. माँ आए थाओ, यह तो सालो पुराना कंकाल लगता है. तर मुझम लाशो को जंगल में दफासे थे यह तो पता था. पर पहली बार मुझम इतनों सालो पुराना कंकाल जंगल में तफनाने आए थे यह निकालने. तर मुझम ना करो तो नाराज और करो तो मुझकिल अरे इतने उखड़े हुए क्यों है सराप भाई साफ जब आपको पता लगेगा ना के अनिकेत की मौत कैसे हुए, आप भी इतने ही उखड़ जाएंगे. सर जरूर किसी हथवड़े या डंडे से बार किया हुगा, सर इससे पहले भी हम ऐसे केस उल्जा चुके हैं. मगर निखिल पहले के केसे में और इस केस में फर्क है, और वो यह कि जिस हतियार से अनिकेत के साफ पेवार किया गया है, वो हतियार सौ साल पुराना है. क्या? 100 साल पराना? उठ गए औश? उकड़ए ना? दाही साब, अनिकेद के सर पर से मुझे लोहे और लकडी के चोटे चोटे तुकडे मिले हैं और यह तुकडे सौ साल से भी ज्यादा पुराने हैं लोहे और लकडी के तुकडे? मतलब हत्यार कोई ऐसी चीज़े जिसमें लोहा भी है और लकडी भी हाँ, आ यह में दिखाती हूँ यह देखिये, कुछ इस तरह मंगेसर इतना पुराना हत्यार खुनी के हाथ लगा कहा से शायद दादा पर दादा के जमाने से गर पर रखा होगा अब निकाल एकाम कि लिये आजअगर देह हुत जो आप लोग लेकर आएं यह देखी स्वğinचार से जयादा पुराना हैं मतलब कितना पुराना है यह कंतीाатель है भी ह कंकाल भी सोई अपुराना थेक उसी तरह इस तरह यह सदख़ एंग्राना है सौ साल पुराना हतियार और सौ साल पुराना मुर्दा वो भी विदेशी आज के जमाने में किसी को इसमें क्या दिल्चस्पी हो सकती है इस फोटो को दियान से देखिए इस अफेद रंग की लेस्कॉट गाड़ी आप भी कियां से किराय पे ली गई थी मात कीजे सर इस फोटो में कार की नंबर प्लेट नहीं दिख रही है इसलिए बता पाना मुश्किल है कि कार किसने किराय पर ली थी अरे बई कमाल करते हैं है तो आप ही की कंपणी के गाड़ी नहीं नंबर प्लेट ना सही कुछ और देख के पेचान लीजिए सर एक सो से जादा गाड़िया है हमारी कंपनी में और इसी मॉडल इसी रंग की करीब 20 गाड़िया है सर इस तरह बता पाना मुम्किन नहीं है तो आप एक काम कीजिए आप हमें ये बताइए कि ऐसी सफेद रंग की लेसकॉट गाड़ी कितने लोगों ने पिछले एक हफ्ते में किराय पे लिए या से एक मिनिट से सर खुल मिला कर साथ लोग हैं जिन्हों ने पिछले हफ्ते सफेद रंग की लेसकॉट कार किराय पर ली थी गुड अब हमें इन सातों की पूरी-पूरी जानकारी चाहिए ठीक है देखते हैं किया पता चलता है पाँच लोगों से पुस्ताश कर चुके बच्चे तो इन्हें में से कोई एक है जो इस केस की अगली कड़ी साबित होगा अलेकिन फ्रेडी जी ये पता करने के लिए रिसेप्शन बे कोई होना चाहिए यहां तो कोई आही नहीं हां यहां तो कोई दिखी नहीं रहे जी नमस्तर कहिए अमलक्सी आईडी से अच्छली अमर नाम के एक इंसान की तलाश में है बात यह है कि उसने सफेद रंगी एक लेस्कॉर्ड काड़ी को हायर कि और अपने अपने रिकॉर्द के लिए उसका कोई आईडी प्रूफ तो लिया होगा ना लाइसन्स पैन कार्ड वगर है दिखाये ज़रा मेडम लिया तो था लेकिन आजी सुए हमारे कम्पीटर का हर्ड ड्राइव क्रेश हो गया और उसी के साथ सारा डेटा चला गया माप कीजिएगा अच्छा यह अमर दिखता कैसा था उसका हुलिया कैसा था आप कमरा नंबर 701 वाले अमर सार ती बात कर रहे हैं ना आप राजू उसी के बारे में बतेगे हैं लोगों क्या था उसका हुदिया कद यही कोई साड़े पांच फुट लंबा और हाँ छोटे छोटे बाल और आखो का रंग काला था कद साड़े पांच फिट छोटे बाल इसका मतलब CCTV फुटेज में जो हमें इनसान दिखा था वो अमर नहीं हो सकता क्योंकि वो लंबा था और उसके बाल भी छोटे नहीं थे अच्छा ये अमर से कोई मिलने आया था उसके कमरे में यहां पर जो तुम्हें याद हो जो वो लो कर रहे थे कुछ याद है हाँ साब कुछ अजीव अजीव चीजों के नाम ले रहे थे जैसे फावडा हुलाडी हुदाल मतलब ऐसा समान जो जमीन की खुदाई में कामाता है जो इससे ये तो पता चल गया कि जंगल में वो जमीन खोदी किसने थी जिस तरीके के आवजारों की बात वो बेटर कर रहा था उसे तो यही लगता है कि यह संजे एक आर्कियोलोजिस्ट है संजे आर्कियोलोजिस्ट जो अमर के साथ वहां कड़े वे मुर्दे उखाडने गया था जरू कुछ न कुछ खास बात है उस पुरानी लाश में वदना को इतने सालों बाद सोथे वे मुर्दे को क्यो जगाएगा और शाद अनिकेतने उन्हें ये खुदाई करते देख ल लेकिन उस बाइक वाले का क्या जिसे उस बुढ़े आदमी ने पहचान लिया था उसके मुताबिक तो वह तालाप का पानी पीक के हमेशा हमेशा के लिए अमर हो गया पेड़ी इस दुनिया में कोई अमर नहीं होता जरूर इस बुढ़े आदमी का कुछ ना कुछ हाथ है सर इस बाइक वाले के बारे में बड़ी अजीब बात पता चलिया है क्यों ऐसे क्या अजीब बात है इदेखी सर इस अखबार की तारीक 13 जून 1931 जानी कि आज़ादी से भी पहले है आच रहा है सरी आदमी उस वक्से वांटेड है इसने उस वक्त भी कुछ लोग के खून क अजीब आदमी यह कैसे सकता है अभजी तगर यह मान के चले के उनी सो इक तालिस में इस आदमी की उमर 20 साल लगी होगी तो उस हिसाब से तकरिवन आज जिसकी उमर 90 साल से जादा हो 90 साल का कोई आदमी इस जवान कैसे देख सकता है हाँ पंकर्च ओके ठीक है सार संजे के घर का पता चल गया है खाती पुरा में रहता है हूँ खाती पुरा लगता है संजे को हमारे यहां आने की खबर लगी होगी इसलिए भाग या होगा है भाग कर जाएगा का अच्छी तनाजर तलाशी लोग इस घर की कुछ ना कोई से जरूर में लेका संजे का पासपोर्ट इस पे काफी सारे देशों के वीजाज लगें तो लगता है इस भाई साब को सहर सबाटे का बहुत शौक था यह देखो शेया इसकी चेक बुक की डिटेल से साफ साफ पता चल रहा है कि इस इंसान ने करोड़ों रुपए कर्च की हैं म्यूजियम और निलामियों सा समान खरीदने में देखो इसका मतलब संजे बहुत अमीर है और आर्ट में काफी दिलजस्पी रखता है अब इसे यह दिलजस्पी आर्ट में है या किसी खास चीज में यह तो वक्ती बताएगा लेकिन इक बात तो तो तह है यह संजे किसी की तलाश में कोई ऐसी चीज जो इसे दुनिया के कोने कोने में ले जा रही है हर म्यूजियम हर बड़ी निलामी थक सर आ iPhones दो Lords दोनुण में से यह डायरी मिलिये चुपा के रखे वीती दिखने में तो यह कोई एथियासी कोईर रखती है कुछ तो खास बात है इस डायरी में काफी नायाब और अलग किसम की डायरी है सर शायद संजे ने इस डायरी को किसी नीलामी में खरीता होगा अब ही पता चल जायेका, तो रहात करेंगे तो यह उसी Spanish Ship के Captain की डैरी है जो अपनी हर यात्रा के बारे में अपनी डैरी में लिखा करता था यह वही डैरी है इसका मतलब इस डैरी में उस रह समय तालाब के बारे में भी जरूर लिखा होगा सर, इसका मतलब Sanjay भी उस रहसमय तालाब को ढूण रहा था, इसलिए उसमें इसारा सामबान खरीदा वो सकता श्रया, लेकिन अगर यह वही डायरी है तो उस रहसमय तालाब का नक्षा, कोई मैप, कोई जरियाव जरूर होना चीए इसमें कमारे, इस डायरी में तो ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई नक्षा, कोई जरियाव, कोई रास्ता, कुछ नहीं, लेकिन इसे एक बात उताय हो गई, कि इस रहसमय तालाब को ढूणने में दोनों अमर और संजे साथ मिलकर काम कर रहे थे, इसका मतलब हमें इस कमरे में कुछ ना का, चान बीन करो, सार, सिय देखिए, क्वाप्टन? संजे ने अपने सारे पुराने सामानों की कार्बन डेटिंग करवाई किसी डॉक्टर विरेन से कार्बन डेटिंग इसका मतलब तो साफ है कि संजे अपने हर सामान के बारे में पता करना चाहता था कि वो असल में कितना पुराना है तो यह है डॉक्टर विरेन और इस फोटो तो साफ साफ पता चलता है कि यह कॉलेज में संजे का प्रोफेसर था तो फिर इस विरेन का भी हाथ हो सकता है अमर के साथ साथ संजे की मदद करने में डॉक्टर विरेन इसवत कोन आया आप लोग? आप लोग सी आईडी से हैं डॉक्टर विरेन से मिलना है अमीं बुलाओ था सार आप लोग बैंक से आया ना? ने साफ, इस सी आईडी से हैं सार सी आईडी? इसे पहचानते हैं आप? की नहीं, किसने मारा इसे? हमें पता होता तो अब तक मुझ्रीम सलाखों के बीचे होता देखिये, मैं इस मामले में आपकी कोई मदद नहीं कर सकता चलिए इस मामले में ना सही लेकिन किसी और मामले में हमारी मदद कर दीजी मैं कुछ समझा नहीं मैं समझा था आप हमें उस रह समय तालाब के बारे में बताईए, जिसका पानी पीकर इनसान कभी मड़ता नहीं है, जवान रहता है, अमर हो जाता है, यह क्या मज़ाग कर रहे हैं अगर ऐसा कोई तालाब होता, तो दुनिया में मौत नाम की चीजी नहीं होती, कमाल गड़ते हैं आप भी, हमें तो लगा कि आपके स्टूडेंट संजे ने आपको सब कुछ बताया होगा, लेकिन उसने आपको तालाब के बारे में कुछ नहीं बताया लगता है, संजे, तो आप संजे को जानते हैं, सिर्फ जानते ही नहीं, उसके घर होकर आ रहे हैं, जह साथ, इससे से याद आया कि आपके हिस्से की कॉफी थंडी हो रही है, दॉक्टर साथ, पी लीजे थंडी कॉफी पीने में कोई मज़ा नहीं है, वैसे ये कॉफी का दूसरा कप किसके लिए, इस घर में और भी कोई आय किया, हाँ साथ, अभी तुम जाओ, तुम जाओ, ये अभी अभी मेरा दोस्त आय था, उसी का, नहीं, आपके दोस्त का नाम संजे तो नहीं, देखिए विरेंज साब, आप शकल से तो नहायती शरीफ इंजान लगते हैं, अब इस संजे की वज़े से आपको जेल में जाकर चक्की पीसनी पड़े, अम में से किसी को भी, पुर्तुगली एक्स्प्लोरर का सामान मिला था, उसमें लेटिन भाषा में कुछ लिखा हुआ था, उसका मतलब जानने के लिए वो मेरे पास आया था, इसका मतलब वो मुर्दा उसी पुर्तुगाली एक्स्प्लोरर का होगा, और उसी की समान की तलाश में संजे जंगल म उसमें एक गुफा का नाम लिखा था सिनारी गुफा सिनारी गुफा बुख बबर्य बुर्य को, अब बुख रही है यहां पराजरी और नहीं आपनी बहरक्दूरी तो दिखा दी अब बता भी तेता हूं कुछ नहीं है यहां पर चलिए वापस चलिदे अरे रुकिए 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 फेडी जी इतनी बाजरी दिखाई है तो थोड़ी और दिखा दीजे सार आशर यह दिखिये अजीम निशान बने हुग है अरे यहां पे भी है अड़ दिवार पे कई यह निशान उसे पुर्टगाली एक्स्प्लोरर तो नहीं निशान हमें उस तलाब तक पहुष्णने का रास्ता दिखा रहे हैं शायद अंदर चल के देखते तोदोल वाच्वेट यह तो संजे है हो सर, हो ना हो यह ज़रूर अमर की लाश है यह देखिए होटेल के वेटर ने हमें जो घुलिया दिया थी यह हूब हूब ऐसा ही है लगता है यह दोनों यहां पे उस तलाब के तलाश में आयते हैं आयते जिंदेगी को ओमर बनाने और बदले में मिली मौत है कुन वो आत्मी जो तलाब के खोच करने वाले रोगों का खून कर रहा है जरूर कोई ऐसा है फ्रेडी जो नहीं चाहता कि उसके अलावा इस तलाब के बारे में किसी और को पता चले एस्ताट होना हो यह काम रॉर रनवीर का ही होगा क्योंकि जब संझे कुदाई कर रहा था तब रनवीर भी वहाँ मौजूद था अए प्साट ठेंजिए को दई यहां पर जूतों की नीचान है एग यह तहई है अज़ अलग अलग जुदों के निशान दिख रहे हैं कम से कम पांच लोगों के होंगे सही करें हैं तो अमर और संजे के होंगे एक रनवीर का वाकी दो निशान इसका मतलब साफ है इस गुना में दो और लोग शामेल है लेकिन कौन सिंबस को देके लगता है कि यह हमें उस उस चांतकाली तालाप का रस्ता बता रहे हैं अजाने कितने साल पहले बनाए गया है अब यह निशान तालाप की तलाश में और इन निशान के अंदर ही वच्छा भी चुपी है जिससे हम इस केस का ताला कौल सकते हैं अरे सर यह तो एक टापू बन गया और इसके बीचों बीच में यह तालाप मगर सर यह टापू है कहां पर है और आम यह तक पहुंचेंगी कैसे इसका पता चल जाएगा निखिल अगर आम इन निशानों की भाषा समझ पाए हैं उनको अक्षरों में बढ़ेंगे तो पता चलेगा सर इस तरह के निशान मेंने पजल की किताबों में देखे हैं अब अब अजल के साथ हाइरोग्लाइफिक अल्फेबड बुक भी आती है ना हाँ सर वंच जली से जाकर व किताब देखे रहा हूं ओड़ेंगे ए इस किताब में जो अक्षर दिये गए हैं उसके हिसाब से तो यह बन रहा है ए ए एन डी ए वी आई ए अंदाविया अंदाविया शिर जाचर नां इंटरनेट पे चेक करो अंदाविया टापू जसी कोई जगह है क्याँ अब सर यह देखिए, यह अंदाविया नाम का टापू भारत के दक्षिनी दशा में, यानि के इंडियन ओशन में, मुझर सर, यहां लिखा है कि यह टापू बिल्कुल खाली है, यहां कोई नहीं रहता, और इस टापू का मौसम और वातावरन रहने के अनुकूल नहीं है, अब सम संदाविया टापू में होगा, वहां पे देखो, वहां पे कुछ है, सर लगता है किसीने आग जला के गैमफायर किया है, वही लोग होंगे जो तलाप की तलाश में यहां पे आये थे, इस मैप के हिसाब से तो, उत्तर दिशा में करीब साथ किलोमेटर अंदर है बो तलाप, एकाम करते हैं, यहां से सब लोग अलग अलग हो जाते हैं, किसी को कुछ भी मिलता है, परो नहीं दूसरे को इंफर्म करेंगे, ओक्या है? यह सर, सचीन, जगा जगा पेड़ों पे तो, लाड़ी की निशान, जो लोग तलाप की तलाच में तर गया होंगे न, उन लोगों नहीं लगाया होगा, रास्ता पे जानने के लिए, ओ माइगाड, कंकाल, ना जाने कितने साल पुराना मुर्दा आई है, दूगा अबी भी निकल रहा है, आग जले शाहिज जाएज जादा द्या नहीं होगे है, अबे, इक और कंकाल सर, जिन्दगी दीने वाले तालाब ने नादाने कितने लोगों की जाने ने ले लिए जिन्दगी तालाब नहीं ले रहा है सुचिन कोई इंसान ले रहा है जिसका कोई ना कोई राज जोड़ा है उस तालाब के साथ और नजाने कितने कंकाल देखने को मिलेंगे यह तो ट्रैप है कोई आ रहा है यह तो रन्वीर है रन्वीर है रन्वीर कोली चलने के अवास इस तरब से आई करें को कुछ होता नहीं कहें चलने के अप्राइएमध मैं आपपे गोली नहीं है इस पर चलाई थी तुम आपको मारना चाहता था तुम रन्वीर हो ना रन्वीर तो मेरे दादाजी का नाम था मैं मैं आकाश हूँ आकाश तुमारी शकल बिल्कुल तुमारे दादाजी से मिलती है यह बात पहले कई लोग बोल चुके मुझे मगर तुम अपने दादाजी की तरीके से चमतकारी तलाब के चकर में कैसे बढ़ गये है दो महीने पहले मैं यह देश में भी नहीं था यूएस में लोग की पड़ाई कर रहा था कि अचानक मेरी मुलाकात संजे से हुई वो इस तालाब और मेरे परिवार के संभंधित कुछ जानकारी चाहता था अच्छा तो तुमने संजे को अपने दादाजी के बारें बताया हां मगर म हां और इस राज तक भी पहुच सको कि मेरे दादा जी उस तालाब के तलाश से वह पस लौटे क्यों नहीं अच्छा क्या संजे को वाकर ही लगता था कि उस तालाब में कोई चमतकारी शक्ती नहीं वो चमतकारी शक्ती के पीछे नहीं था सर वो खजाने के पीछे था जो के जमाने से वहां पे दबा पड़ा है इस खजाने की बात करें तो सालों पहले स्पेन देश से एक ट्रेजर शिप आई थी इस टापू पर तालाब की तलाश में अच्छा उस शिप के कप्तान की डायरी संजे के घर से मेली थी नहीं हां उसी डायरी से उसे खजाने के बार अच्छा उस खजाने को यहीं इस टापू में कहीं चुपा दिया है हां और संजे को उस खजाने की तलाश थी ना कि किसी चमतकारी पानी की सर अप लोग ठीक तो है ना हम लोग ठीक हैं गूली के अवाद सुनके लगा कि कुछ ख़तर है हैं पर ख़तरा भी टला नहीं निकिल कुछ लोग हैं जो खजाने की तलाश में मरने मानने पो उतार हो गया हैं सर तालाब तो मिल गया लेकिन यह तो सुखा हुआ है लोगों क सुने का सिक्का सुने का सिक्का मतलब खाजाना था यहाप है सर असका मतलब वह आदमी खाजाना लेके यह लोग इस तरफ से निकल गया बाहर सर यह रास्ता तो तो टापो के दूसरे इस से जाता है मैं भी वही से आया था और उन लोगों की नाप भी वही पे थी टापो के दूसरी तरफ, रोकना वोगा उन्हें. आज अधिया दून्नुग, आजो, आजो. बस, बस, बस. खजाना यहीं रखडो, बागी किजिमें तारी सिएडी की है. तो उन्हें सताक्षपियाई बादाना ओ७ह! इार उन्हें रफ! आए happyma. तो खमया खीए आए, आए capital… आ, आए e है. खभजे हैं वो! आए sounds वट वह भेझो, वा वह भूए स्टूहे को devil जड़ोर मिया खवए वक जिर जल रहर वह जाए है सबस्तूह एमेजर भीहा है यहा है तो तुम वे इस खेल के खिलाडी है हाँ मैंने मैंने हिमारा है अमर को संजे को और अनी गही तो भी मगर तुमें संजे और अमर के प्लान के बार में पता कैसे चला उस दिन जब होटल के बार में वो लोग बात कर रहे थे मैंने उन दोनों की सारी बाते सुन ली थी हम बहुत जल्द खजाने तक पहुचने वाले हैं फिर हम बेशमार दोलत के मालिक हो जाएंगे ओ तो उन दोनों का पीछा करते करते तुम वहां जंगल तक पहुच गये हाँ अमर और संजे वहां कुदा ही कर रहे थे मैं अपने आद्वियों के साथ वहां पहुच गया और अमर की खुद पिटाय की संजे ढर गया और इस बात के लिए राजी हो गया कि खजाने का पता लगाकर तो वह मुझे उसका 90 प्रतिशत दे देगा और अनिकेद ने तुम्हें ये जुर्म करते हुए देख लिया तो उसका भी खौन कर दिया तुम्हे हाँ उसकी तो किस्पंदी खराब थी बेमौत मारा गया और जब संजे मुझे उस कुफा तक ले गया मेरा काम खत्म हो गया उसे सिंदा रखना मैंने जरूरी नहीं समझा है किसमत तो तुम्हारी खराब है जिस खजाने की लालच में तुम्हे इतना बड़ा गुना किया उसका एक रुपया भी खर्च नहीं कर पाओ के तुम्हे हासी होगी तुम्हे हुआ झालच में तुम्हे